गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों एक्सरसाइज 1.6 स्टार्ट कर रहे हैं, बहुत उपयोगी एक्सरसाइज है और आगे भी आपको बहुत इसका यूज़ करना पड़ेगा, है ना। तो फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, फाइंड, और यहाँ पर आपको इनकी पावर यानी एक्सपोनेंट के रूप में आपको नंबर्स दिए हैं, तो यहाँ से इनको सिंप्लीफाई करके सॉल्व करके छोटे रूप में लिखना है बच्चों। तो यहाँ लॉ ऑफ एक्सपोनेंट आप क्लास एट्थ में पढ़ चुके हैं बच्चों, उसी का हम यूज़ करेंगे और जहाँ पर जैसा यूज़ करेंगे मैं आपको बताता भी जाऊँगा और आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर भी करता जाऊँगा। तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बच्चों, 64 की पावर वन बाई टू दिया, तो पहला काम क्या करना है, जब भी पावर के अंदर ये जो बेस दिया है ये अगर इसका फैक्टर हो सकते हैं तो आप कोशिश करिए इसके पहले फैक्टर करिए। तो हम 64 के फैक्टर करते हैं सबसे पहले। तो इसके फैक्टर्स जो करते हैं तो टू सिक्स टाइम्स आता प्राइम फैक्टर करना है, तो टू की पावर सिक्स, तो मैं, मैंने जब फैक्टर किए 64 के, तो 64 को मैं लिख सकता हूँ टू की पावर सिक्स और ऊपर वन बाई टू। अब यहाँ पर लॉ ऑफ एक्सपोनेंट क्या कहता है, किसी भी संख्या की अगर पावर है और उसमें ऊपर ब्रैकेट पे फिर पावर दी तो इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा बच्चों। तो बच्चों लॉ ऑफ एक्सपोनेंट क्या कहता है, ए की पावर एम है और ब्रैकेट के ऊपर फिर पावर एन है तो इन दोनों पावर का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है ना। तो ए की पावर एम इंटू एन हो जाएगा। तो यहाँ ए की पावर सिक्स था, इधर ब्रैकेट के ऊपर वन बाई टू था, इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब मल्टीप्लाई करते तो ये सिक्स जो है ये न्यूमरेटर है, अभी इसका डिनोमिनेटर वन लिख सकते हैं हम। तो जब मल्टीप्लाई करते हैं तो ध्यान रखना है आपको, ये न्यूमरेटर फॉर्म में नहीं दिया, मतलब इसका डिनोमिनेटर नहीं दिया तो वन डिनोमिनेटर होगा इसका। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये क्या हो जाता है, टू की पावर सिक्स बाई टू, ठीक है ना। इसको कैंसिल किया तो क्या आ जाएगा बच्चों, थ्री। तो टू की पावर थ्री यानी टू को थ्री बार मल्टीप्लाई कर सकते हैं, प्रोडक्ट के रूप में लिख सकता है, two into two into two, तो कितना आ गया इसकी पावर थ्री यानी थ्री टाइम्स हो गया टू, तो आपका आंसर जो हो जाएगा वो एट हो जाएगा। तो ये आपको समझ में आया होगा, इसी में उम्मीद करता हूँ बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप बच्चों, सेकंड क्वेश्चन ले रहे हैं फर्स्ट का, क्या दिया है? थर्टी टू की पावर वन बाई फाइव। बहुत इजी क्वेश्चन है। मैंने क्या बताया, अगर आपको जो पावर दिया है उसके अंदर वाला जो बेस है अगर इसके फैक्टर हो सकते हैं तो आप पहले फैक्टर करिए। तो यहाँ पर थर्टी टू के फैक्टर किए हमने, तो कितना थर्टी टू फाइव टाइम्स आया, यानी टू फाइव टाइम्स आया थर्टी टू को फैक्टर किए तो, तो टू की पावर फाइव लिख सकते हैं हम। तो इस थर्टी टू को मैंने क्या लिख दिया, टू की पावर फाइव और ब्रैकेट के ऊपर, तो क्या लिख दिया बच्चों हमने, टू की पावर फाइव और ब्रैकेट के ऊपर वन बाय फाइव। ठीक है, अब आगे देखते हैं। यहाँ पर लॉ ऑफ एक्सपोनेंट क्या कहता है बच्चों, अभी आपको इससे पहले बताया था कि जो पावर है उनका आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है। तो क्या है लॉ ऑफ एक्सपोनेंट, ए की पावर एम इन एम है और उसके ब्रैकेट के ऊपर पावर एन है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई एम इंटू एन के रूप में हो गया। तो यहाँ पर अब मैंने बताया था ये जो पावर है ये न्यूमरेटर फॉर्म में, तो इसके नीचे हम वन लिख सकते हैं डिनोमिनेटर। अब ये इसको जब सॉल्व किया बच्चों, चाहे तो डायरेक्ट आप यहाँ से फाइव से फाइव कैंसिल कर दीजिए और या एक स्टेप में फाइव बाय फाइव हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप लिखेंगे तो ऊपर फाइव का मल्टीप्लाई वन में हुआ, नीचे वन का मल्टीप्लाई फाइव में, ये दोनों कैंसिल हुआ तो कितना आ गया टू की पावर वन, यानी टू ए एक बार लिखना है, तो आपका आंसर आ गया है इसका टू। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिर बच्चों फर्स्ट का थर्ड क्वेश्चन ले रहे हैं, वन ट्वेंटी फाइव की पावर वन बाई थ्री दी बच्चों, है ना। तो हमने ऐसा नोट कर लिया एज it is. अब वन मैंने क्या बताया था, इसके फैक्टर हो सकते हैं बेस के, तो पहले फैक्टर करो। तो वन ट्वेंटी फाइव के हमने फैक्टर करे तो फाइव थ्री टाइम्स आया, तो इसको हम लिख सकते हैं वन ट्वेंटी फाइव की जगह फाइव की पावर थ्री और इसकी पावर वन बाई थ्री दी। तो अब यहाँ से लॉ ऑफ एक्सपोनेंट क्या कहता है, इनकी पावर का मल्टीप्लाई हो जाता है बच्चों, ये आपको बताया हुआ ना इससे प्रीवियस वाले क्वेश्चन में, इनकी पावर का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो बाय लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से क्या लिख दिया हमने, इसके नीचे अगर वन लिख देता हूँ तो फाइव की पावर थ्री बाय थ्री हो गया, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो आपको क्या मिल गया बच्चों, फाइव मिल गया। यही आपका रिक्वायर्ड आंसर हुआ बच्चों। प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सेकंड ले रहे हैं, बहुत इजी सवाल है ये, वन मार्क्स में आपको क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, क्योंकि अभी पैटर्न चेंज हो गया है। टोटल फोर्टी क्वेश्चन आ रहे हैं सीबीएसई में मैथमेटिक्स में, तो ट्वेंटी क्वेश्चन वन मार्क्स में पूछे जाते हैं।
कितने बच्चों? ट्वेंटी क्वेश्चन को वन मार्क्स में पूछा जाता है। तो ये छोटे-छोटे क्वेश्चन है तो आपको वन मार्क्स में आ सकते हैं, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा क्योंकि सरल क्वेश्चन भी आपको ज़्यादा करना है अटेम्प्ट, ताकि आपके मार्क्स अच्छे आए, स्कोर ज़्यादा करते हैं, ये बहुत हेल्प करते हैं छोटे क्वेश्चन। तो देखिए ये नाइन है, नाइन को मैंने बताया था जब भी कोई आपको नंबर दिया इसको चाहे तो आप ब्रैकेट लगा लीजिए। तो यहाँ पर ये बेस कहलाता है, ये इसकी एक्सपोनेंट है यानी पावर एक तरह से। तो इस बेस का फैक्टर करते हैं तो नाइन के फैक्टर किए हमने तो क्या आ जाएगा थ्री की पावर टू, तो ये हो गया थ्री की पावर टू और यहाँ थ्री बाई टू। अब हम यहाँ जानते हैं बाय लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से है ना, तो क्या हो जाएगा पावर का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा इन दोनों का। तो यहाँ पे थ्री की power two into three by two है, तो इसको नीचे डिनोमिनेटर वन लिख सकता हूँ मैं। आप चाहें तो इसको टू से टू यहाँ कैंसिल कर सकते हैं बच्चों। तो क्या बचा थ्री की पावर थ्री, ठीक है ना। अब इसको थ्री को थ्री टाइम्स लिख देंगे हम, थ्री मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई थ्री, तो आंसर थ्री ज़ीरो नाइन थ्री ज़ीरो ट्वेंटी सेवन आपका रिक्वायर्ड आंसर हुआ बच्चों। नेक्स्ट क्या दिया, थर्टी टू की पावर टू बाय फाइव दिया बच्चों। तो मैंने क्या बताया था, थर्टी टू जो है बेस है, इसका फैक्टर कर लीजिए सबसे पहले। तो इस थर्टी टू को हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, क्या थर्टी टू को टू की पावर या फैक्टर किए तो टू की पावर फाइव के रूप में लिख सकता हूँ मैं, और यहाँ भी टू की पावर फाइव। तो बाय लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से क्या हो जाएगा, टू की power five multiply two by five और नीचे वन, ये फाइव से फाइव कैंसिल हो गया तो टू की पावर टू यानी आपका रिक्वायर्ड आंसर क्या हो गया फोर। ठीक है, समझ में आ गया होगा बच्चों। बच्चों नेक्स्ट है सेकंड का थर्ड, सिक्सटीन की पावर थ्री बाई फोर। तो क्या बताया, सिक्सटीन के फैक्टर करें सबसे पहले, तो सिक्सटीन के फैक्टर करेंगे तो क्या आ जाएगा टू की पावर फोर प्राइम फैक्टर्स। तो सिक्सटीन को मैं लिख सकता हूँ टू की पावर फोर और इसकी पावर हो गई थ्री बाय फोर। और लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से क्या हो जाता है, इन दोनों पावर का मल्टीप्लाई हो जाएगा बच्चों। बहुत इजी क्वेश्चन बन रहे हैं, तो फोर से फोर कैंसिल कर दीजिए, टू की पावर थ्री यानी टू कितनी बार मल्टीप्लाई कर दीजिए टू का आपस में थ्री टाइम्स, और ये टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, आपके ये एट रिक्वायर्ड आंसर हो गए बच्चों। सेकेंड का क्वेश्चन नंबर फोर्थ है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या दिया है, वन ट्वेंटी फाइव की power minus one by three है ना, या निगेटिव पावर दे दिया है, तो उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको बहुत आसान समझ में आ सकता है। देखिए सबसे पहला जो काम है हमको शुरुआत जैसे करना है उसी हिसाब से आप चलिए। तो वन ट्वेंटी फाइव के फैक्टर करेंगे तो कितने आ जाएंगे, फाइव की पावर थ्री, ठीक है, और इसकी power minus one by three. अब बाय लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से क्या हो जाएगा, इनकी पावर का मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये डिनोमिनेटर वन कर दीजिए आप। अब ये पावर थ्री से थ्री कैंसिल हो गई, यानी फाइव की पावर क्या बची, minus one upon one means five की पावर माइनस वन, है ना। और जब भी किसी की संख्या की पावर माइनस वन हो तो उस संख्या को लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से क्या कर देते हैं, वन बाई फाइव की पावर नीचे जाके प्लस वन हो जाएगी, ये प्लस वन हो गई, इसकी प्लस वन लिख सकते हैं या वन बाय फाइव, ये आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आया? जब भी निगेटिव पावर हो उसको वन यानी वन बाई लिख, लिख देंगे तो पावर नीचे जाके प्लस हो जाती है। जैसे फाइव की पावर माइनस टू होता तो वन अपॉन फाइव की पावर प्लस टू हो जाती नीचे जाकर, है ना। तो ये आप law expon law of exponents eighth class में पढ़ चुके हैं और वैसे जहाँ ज़रूरत लग रही मैं आपको बताता भी जा रहा हूँ, ठीक है। ओके, थैंक यू बच्चों। एक्सरसाइज 1.6 से क्वेश्चन नंबर थर्ड ले रहे हैं। अच्छा क्वेश्चन है, इसमें अलग-अलग एक्सपोनेंट्स के लॉ यूज़ करेंगे हम लोग। आप ध्यान से देखिएगा, आपको पूरा समझ में आएगा। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है टू की पावर टू बाई थ्री और टू की पावर वन बाई थ्री, और ये बीच में डॉट लगाए मीन्स मल्टीप्लाई है, है ना। तो टू की power two by three dot two की पावर वन बाई फाइव, तो इस डॉट का मतलब हुआ मल्टीप्लाई। एक चीज़ आप ध्यान दे रखिएगा बच्चों, ये मल्टीप्लाई जो है और डॉट में क्या डिफरेंस है यहाँ इधर समझ लीजिए। जैसे मैंने लिखा टू, तो ये जब नीचे लगा रहा हूँ तो ये टू पॉइंट थ्री हुआ बच्चों, दो दशमलव तीन, और मैंने डॉट यहाँ बीच में लगाया तो ये हुआ टू मल्टीप्लाई थ्री, तो ये सिक्स हो गया और ये टू पॉइंट थ्री ही रहेगा। तो ये दोनों के सिंबल का आप, आप ध्यान रखिएगा, छोटी-छोटी चीज़ें बेसिक नॉलेज होना चाहिए, नहीं तो अगर आपने इसको टू पॉइंट थ्री पढ़ लिया तो आपको गलत हो जाएगा सवाल, या two in two point two dot three है इसको टू पॉइंट थ्री लिख दिया तो गलत हो जाएगा, और टू पॉइंट थ्री को टू डॉट थ्री लिख दिया यानी सिक्स लिख दिया तब भी गलत हो जाएगा। तो एक एक चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, बेसिक नॉलेज आपका अच्छा होना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ले रहे थे हम। तो यहाँ पर क्या है, लॉ ऑफ एक्सपोनेंट क्या बोलता है, जब बेस सेम हो और पावर अलग-अलग हो, तो बेस सेम हो पावर डिफरेंट हो तो ये पावर बेस एक ही रहेगा और पावर जुड़ जाएगी, है ना। मल्टीप्लाई में हो तो ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन है तो ए की पावर एम प्लस एन हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू की पावर ये दोनों पावर जुड़ जाएगी, two by three plus one by five.
थोड़ा ऊपर लिखना है, नहीं तो बहुत सारे बच्चे यहीं लिख देते हैं और खुद ही कंफ्यूज हो जाते हैं, गलत कर देते हैं। पावर है तो पावर को ऊपर, एक्सपोनेंट को ऊपर ही लिखा जाता है। अब यहाँ टू थोड़ा चाहे तो आप बड़ा लिख सकते हो, एक्सपोनेंट को छोटा लिख सकते हो। इसका एलसीएम लेना तो एलसीएम फिफ्टीन आ जाएगा, है ना। ये फाइव का मल्टी, नीचे नीचे का मल्टीप्लाई किया, फाइव का मल्टीप्लाई इधर किया, फाइव टू जा टेन, थ्री का मल्टीप्लाई वन में किया, थ्री वन जा थ्री, तो टू की पावर हो गया थर्टीन अपान फिफ्टीन। बस यही आपका आंसर है। इसको आगे सॉल्व नहीं करना है, इसको सिर्फ पावर को सिंप्लीफाई करके सिंगल पावर के रूप में रख देना है। जितना आप सिंप्लीफाई ना सरल रूप में ला सके पावर को, वो यहाँ ला के आपको छोड़ देना है। तो यहाँ पर ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट होता है बच्चों। सेकंड क्वेश्चन ले रहे हैं बच्चों, वन अपान थ्री की पावर यानी एक्सपोनेंट थ्री दिया है और फिर ब्रैकेट के ऊपर इसकी जो एक्सपोनेंट है वो सेवन है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से हम जानते हैं कि किसी की भी पावर अगर नीचे दी हुई है तो इसको ऊपर ले जाते हैं, न्यूमरेटर फॉर्म में ले जाते हैं, तो ये पावर नेगेटिव हो जाएगी। तो ए की पावर माइनस एम हो जाएगी, यानी थ्री की पावर माइनस थ्री हो जाएगी। तो हम इसको क्या लिख देंगे बच्चों, थ्री की पावर माइनस थ्री, और ये पावर ऊपर सेवन अभी ऐसे ही रहा। अब दूसरा नियम भी हमने पढ़ा है, अगर पावर हो और ब्रैकेट के ऊपर फिर दूसरी पावर एक्सपोनेंट है तो ये दोनों एक्सपोनेंट का मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी थ्री की power minus three into seven, तो आपका आंसर आ गया थ्री की पावर माइनस ट्वेंटी वन। बस यही आपका रिक्वायर्ड आंसर था बच्चों। समझ में आया होगा बच्चों। बच्चों अगला क्वेश्चन है, थर्ड का थर्ड क्वेश्चन है, इलेवन की पावर वन बाई टू, यानी इलेवन के एक्सपोनेंट दिया वन बाई टू और इधर डिनोमिनेटर में भी यानी दोनों बेस सेम है, पावर अलग है बच्चों। तो यहाँ से क्या हो जाएगा बच्चों, एक रूल्स पढ़े हैं लॉ ऑफ एक्सपोनेंट में, तो ये ए की पावर एम है और ए की पावर एन है, बेस सेम है, पावर अलग अलग है, तो ये बेस के पावर माइनस हो जाएगी ऊपर जाके, बेस वही रहेगा ए। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इस लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से इलेवन की पावर क्या हो जाएगी ऊपर जाके, ये तो ऐसे ही रहेगा, नीचे वाली पावर माइनस हो जाएगी। अब इसका एलसीएम ले लेते हैं बच्चों, तो एलसीएम तो आता होगा टू और फोर का एलसीएम फोर आ गया बच्चों, टू से डिवाइड किया फोर को तो टू, फोर से डिवाइड किया तो वन, तो यहाँ से आ गया इलेवन की पावर वन बाय फोर, और यही आपका आंसर हो गया। बहुत इजी क्वेश्चन है।
बच्चों थर्ड का लास्ट क्वेश्चन है फोर्थ नंबर पे, सेवन की power one by two into eight की पावर वन बाई टू है ना। तो यहाँ पावर सेम है बच्चों, तो लॉ ऑफ एक्सपोनेंट में एक रूल्स पढ़ते हैं हम, अगर ए और बी की पावर सेम है और मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये पावर कॉमन आ जाएगी, तो A into B as it is रहेगा और पावर कॉमन आ गई। तो यहाँ से अगर इसको सॉल्व करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, पावर कॉमन आ जाएगी और बेस सेम रहेंगे जैसे दिए वैसे ही, और ये वन बाई टू इधर चला गया। डिवाइड में भी यही रूल्स लगता है, ठीक है। तो बस ये आपका आंसर आ गया, सेवन एट जा कितना फिफ्टी सिक्स की पावर वन बाई टू। अब इसको सॉल्व हो जाता है ठीक, नहीं तो वैसे यही आंसर आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पर ये आपका रिक्वायर्ड आंसर हुआ। तो यहाँ पर ये एक्सरसाइज 1.6 कंप्लीट होती है। Thank you, have a nice day.